Let's start our value education lecture. चलो आज हम क्या करेंगे? तो आज हम करेंगे कुछ कुछ हर बार नया करेंगे ओके वैल्यू एजुकेशन के लेक्चर में हम हर बार कुछ न कुछ छोटा छोटा नया नया सीखेंगे। तो आज हम सीखेंगे माई सेल्फ मेरे बारे में, मेरे खुद के बारे में ओके हमारे खुद के बारे में सॉरी मेरे खुद के बारे में। जैसे कि आप अपने बारे में सीखोगे ओके तो आपको क्या करना है? देखो, मैं जहाँ पे मैं लिख रही हूँ ना, आपको पूरा मेरा ध्यान रखना है मेरे पे। लाइक फ़र्स्ट सेंटेंस में ऐसा लिख रही हूँ माई सेल्फ मतलब मेरे बारे में। आपके बारे में आपको प्रॉपर सीख, देखो मेरा नए name my father name mother name I have a younger brother okay मेरा छोटा सॉरी बड़ा भाई है। फिर आई लिव इन मैं कहाँ पे रहता हूँ, कहाँ पे स्टडी कर रहा हूँ, कितने साल का हूँ ओके ये सारी थिंग्स हम सीखते हैं किसमें से? माई सेल्फ में से। तो आपको भी है ना क्या करना है माई सेल्फ में भी सिखा रही हूँ तो आपको भी ध्यान रखना है। और क्या करना है, मैं जहाँ पे ब्लैंक कर रही हूँ ना, वहाँ पे आपको अपना लिखना है ओके ये यहाँ पे मैं मेरा खुद का लिख रही हूँ, आपको क्या करना है, आपको आपका लिखना है। चलो फ़र्स्ट वन मैं वहाँ पे ब्लैंक की रखती जाऊँगी ओके बच्चा पार्टी? माय नेम इज़ चलो मैंने यहाँ पे ब्लैंक रखी है। ब्लैंक मीन्स क्या? तो आपको आपका नेम यहाँ पे लिखना है। जिसका जो भी नेम है, जिसका जो भी नेम है वो आपको लिखना है ओके लाइक मेरा नेम बंसी है तो मैं क्या लिखूँगी? My name is Bansi okay तो अगर आपका नेम लाइक शिया है तो आप क्या लिखोगे? My name is Shiya okay तो ऐसे सबके अलग अलग नेम होंगे तो आपको ये ब्लैंक में लिखना है। ये सिर्फ़ सेंटेंसेस ऐसे ही रहेंगे, आपको सिर्फ़ क्या करना है, ये ब्लैंक में आपको अपना लिखना है। Number two, I am यहाँ पे मैं ब्लैंक रख रही हूँ। इयर्स ओल्ड, मैं टेन साल का हूँ, मैं ट्वेंटी साल का हूँ। ओके, तो आपको, आप जितने भी साल के हो, लाइक आप टेन इयर्स के हो, लाइक आप सेवन इयर्स के हो, ज़्यादातर बच्चे सेवन या एट इयर्स के ही होंगे। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जितने भी साल के आप हो, लाइक सेवन इयर्स के हो तो सेवन, एट के हो तो एट, सिक्स के हो तो सिक्स, यहाँ पे लिखना है। Okay, number three, I live in blank full stop. मैं कहाँ पे रहता हूँ? तो मैं राजकोट में रहता हूँ। ज़्यादातर तो आप राजकोट में ही रहते होंगे, पर अभी अलग-अलग जगह पे रहते होंगे, कोई कोई चले गए हैं कोई दूसरी जगह पे, तो आपको आपका प्रॉपर लिखना है कि आप कहाँ पे रहते हो। तो I live in Rajkot, मैं कहाँ पे रहता हूँ? राजकोट पे। I live in Rajkot. Number four, I am, I am studying in, आप कौन से स्कूल में पढ़ते हो? चलो तो मुझे बताओ तो आप कौन से स्कूल में आप पढ़ते हो, मुझे तो नहीं पता है। हम्म, TAPOVAN SCHOOL, तो हम यहाँ पे लिखेंगे। ये तो सबका कॉमन आएगा ना कि हम सब कौन से स्कूल में पढ़ते हैं, तपोवन स्कूल में। देखो मैंने यहाँ पे टी की हुए से कैपिटल किया बीच में, कोई भी सेंटेंस में नहीं किया। देखो यही सेंटेंस में क्यों किया, कौन बताएगा मुझे? हम्म, टी है वो क्या है, टी है वो स्पेशल नेम हो गया, तपोवन है वो स्पेशल है। सारे स्कूल में से सिर्फ तपोवन स्कूल में ही आप पढ़ते हो, इसका मीनिंग है तपोवन स्कूल क्या हो गई, स्पेशल हो गई, इसीलिए तपोवन स्कूल है वो स्पेशल है, इसीलिए टी क्या हो गया, capital. I am studying in TAPOVAN SCHOOL में, तपोवन स्कूल में स्टडी करता हूँ, करती हूँ। आप अगर गर्ल हो तो करती हूँ। Done. I live in Rajkot, ये भी सबका शायद सेम आएगा, पर जो जिसका जो है वो लिखना है। मैं ऐसा करूँ, मैं पेंसिल से लिखूँ, यहाँ पे ब्लैंक है जहाँ पे, वहाँ पे सबका अपना अपना आएगा। लाइक आपका नेम तो आपको पता है, I am seven या एट इयर्स, जितने भी साल के हो आप वो लिखना है। I live in Rajkot, आप जहाँ पे रहते हो उसका लिखना है आपको। पेंसिल से लिख रही हूँ सिर्फ। चलो अब क्या लिखना है, number five, my Father is a blank. आपके जो फादर है वो क्या है? अगर आपके फादर कोई किसी के डॉक्टर होंगे, किसी के टीचर, किसी के इंजीनियर, ओके, अलग अलग आपके फादर सब अलग अलग है। कोई बिजनेसमैन होगा, कोई फार्मर होगा, तो आपके पापा जो बिजनेस करते हैं वो यहाँ पे लिखना है। लाइक आप अपना फादर के लिए हम ऐसा लिखोगे कि मेरे फादर है वो बिजनेसमैन है। आपके फादर अगर बिजनेसमैन है तो बिजनेसमैन, डॉक्टर है तो डॉक्टर, टीचर है तो टीचर, फार्मर, कोई भी जैसे भी आपके फादर जो भी बिजनेस करते हैं, जो भी वो है वो लिखना है यहाँ पे। Okay, number six, my mother. आपके जो मदर है वो क्या है, आपके मदर क्या करते हैं? तो किसी के मदर है वो घर पे ही है तो वो होम मेकर है, मतलब वो उसको वो घर पे ही है, घर पे ही सबका काम करते हैं। मतलब हम हम हमारा काम करते हैं, हमारी मम्मी है वो हमारा खुद का ही सबका, लाइक पापा आते हैं तो पापा के लिए कुछ खाना बनाना, फिर साफ सफाई करनी, वो सब मम्मा करती है, हमें पढ़ाना, ओके, हमारी सारी थिंग्स है वो क्लीन रखना, वो सब मम्मा करती है, तो वो होम मेकर है। क्या है? होम मेकर। अगर आपकी मम्मा टीचर है या फिर डॉक्टर है, इंजीनियर है, कुछ भी है, तो आपको यहाँ पे लिखना है। मैं तो सिर्फ क्यों लिख रही हूँ यहाँ पे, आपको पता चले कि आपके मम्मा क्या है, वो आपको लिखना है यहाँ पे। ओके, चलो फिर अगर आपके भाई है, छोटे भाई है या बड़े भाई है, छोटी बहना है, बड़ी बहना है, अगर नहीं है तो कुछ ये सेंटेंस नहीं आएगा, जिसका है वो आएगा। I have a younger brother. अगर है तो लिखना है, वरना ज़रूरी नहीं है। डन। अगर आपके सॉरी भैया है वो बड़े हैं आपसे तो आपको ऐसा लिखना है, I have a younger brother. अगर नहीं है तो ये सेंटेंस आपके लिए नहीं है। नंबर एट, चलो आपको क्या बनना है, आप, आप भले छोटे हैं पर आपको क्या बनना है, तो वो आपको अगर आप अभी छोटे हो कोई बात नहीं, छोटे हैं तो भी हमें कुछ ना कुछ बनना होता है। लाइक देखो कितनी सारी लड़कियां ऐसी होती है ना, तो वो ऐसे बोलती है कि हम मुझे टीचर बनना है। कैसे पता है आप मॉनिटर बनते हो आप क्लास में भी, तो ऐसे स्टेज पे चढ़ के आप मैडम की क्या करते हो, एक्टिंग भी करते हो, तो ऐसा ऐसा भी करते हो। तो कोई कोई अलग अलग है। तो माई एम इज़, जिसको जो बनना है, लाइक किसी को डॉक्टर बनना भी अच्छा लगता है, किसी को ड्राइंग, किसी को ड्राइंग करना अच्छा लगता है, मतलब पेंटर बनेंगे, कोई डिज़ाइनर बनेगा। अभी आपने सोचा नहीं होगा, थोड़ा सा ही सोचा है, तो जो भी आपने सोचा है ना वो लिखना है। My aim is to become a, आपको क्या बनना है वो लिखना है। Okay, my aim is to become, to become a, like किसी को टीचर बनना है तो मैं यहाँ पे सिर्फ अभी लिख रही हूँ थोड़ी ऐसे ही, तो teacher, my aim is to be become a teacher. अगर आपको बैंकर बन, तो सॉरी बैंक में जॉब करते हो, मैनेजर बनना है। फिर किसी को अभी छोटे हैं तो भी मम्मा के साथ कुकिंग करने में बहुत मज़ा आता है, तो आप ऐसे बोलोगे मुझे कुक बनना है। ओके, कोई ड्राइंग अच्छा करता है तो पेंटर बनना है, डांसर बनना है, वो आपके ऊपर डिपेंड है, आपको जो भी बनना है वो यहाँ पे लिखना है। फिर आती है बारी हॉबी की। माय हॉबी इज प्लेइंग, आपको क्या खेलना अच्छा लगता है, लाइक कैरम, चेस, मतलब हम जो इंडोर गेम्स भी लिख सकते हैं, आउटडोर गेम भी लिख सकते हैं, लाइक क्रिकेट, बॉयज़ को तो ये भी अच्छे लगते हैं, क्रिकेट, चेस है। तो आपको जो भी अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। मैं अभी यहाँ पे क्रिकेट लिख रही हूँ। आपके फेवरेट चीज़ें लिखनी है जहाँ पे मैंने पेंसिल से लिखा है ना वो। Number ten, I am a hard worker, means मैं बहुत ज़्यादा मेहनती हूँ। अगर आप एंड गुड पर्सन, I am a hard worker. Hard worker means बहुत ही ज़्यादा मेहनती। हम मेहनती बहुत ज़्यादा है। लाइक like, आपको कुछ कोई भी वर्क देता है तो आप उसके बारे में लाइक आपको अगर ड्राइंग बुक में है ड्राइंग करना है तो हम इतना प्रॉपर वर्क करते हो, भले थोड़े धीरे हो, भले टाइम लगे तो भी आप काम करते हो तो आप हार्ड वर्कर हो। Okay and good person good person means अच्छे अच्छे लोग हो। आप आप पर्सन कैसे हो? अच्छे पर्सन हो। वो कैसे साबित होगा? तो आपने अगर गुड हैबिट्स है वो फॉलो करने की स्टार्ट कर दी होगी तो आप गुड पर्सन है। फिर किसी की हेल्प करते हो, हमारे एल्डर्स है उसकी रिस्पेक्ट करते हो, मम्मा और डैडी की बातें सुनते हो, मतलब बातें उसकी सुननी है और फॉलो भी करते हो। लाइक मम्मा ऐसा बोलती है कि चलो आज तुझे इतना हर रोज़ न्यू वर्ड्स कर देने हैं, फाइव फाइव वर्ड्स हर रोज़ करने हैं, तो आप पूरा प्रॉपर वर्क अपना कर देते हो, तो आप क्या हो? गुड पर्सन हो। तो हमने आज क्या सीखा? My self. My self में my name is, I am seven years old, I live in Rajkot, I am studying in Tapovan school, my father is, आपके फादर जो भी है वो लिखना है। My mother is, अगर वो घर पे है, घर का सारा कुछ हमारे घर बनाती है, मीन्स कि हम सबका ध्यान रखती है, home maker. I have a younger brother, मुझे बड़ा भाई है। My aim is to become a teacher. आप क्या बनना चाहते हो? Dancer, teacher, singer. My hobby is playing cricket. It's your hobby time, आपको जो भी अच्छा लगता है वो लिखना है यहाँ पे। I am hard worker and good person. मैं हार्ड वर्क करता हूँ और क्या हूँ? गुड पर्सन हूँ, अच्छा पर्सन हूँ। ओके, चलो।